बीच रविंद्र जेन्द भी हमारे साथ परी चौक से सिधा लाइब जुड़े हुए हैं रविंद्र आपके पास क्या अपडीट क्या वहां से जो काफिला है वो गुज़र चुका है? जी अभी धेन्द ए से कुछ समय पहले ही जो काफिला था वो सैफाई के लिए बुज़रा है हम अभी यहमने एक्सर्स के जीरो पॉइंट पर है यहां से कुछी देर में जो पार्थिव जो सरीर है मुलाइम सीग जी का वो यहां पर पहुंचेगा पुलिस विए पुलिस विवस्ता यहां पर कर दी चौक चौवन कर दी गई है कुछी देर में यहां पर जो है मुलाइम सीग जी का पार्थिव शरीर है वो लाया जाएगा और उनका काफिला यहां से होते हुए सेफाई के लिए रवाना होगा कुछ ही देर में यहाँ पर मुलाइम सिंग जी का पार्थिव सरीर है पुलिस विवस्ता चाक चोबन कर दी गई है किसी भी तरह से यहाँ पर कोई जाम ना लग जाए या कोई स्थिती पैदा ना जाए उसको लेकर यहाँ पर पूरी तरीके से तैयारिया पुलिस ने पहले ही कर ली थी जैसे ही डी एंडी ए इसको कुछ समय पहले क्रॉस किये था उसके बाद जीरो पॉइंट पर जो उनका पार्थिव सरीर है वो यहाँ से होते हुए यमने एक्सर से होते हुए जो सैफाई के लिए रवाना होगा देखिए पुलिस यहाँ पर जो है चेकिंग कर रहे हैं यही से होते हुए वो सैफाई के लिए रवाना होंगे कुछी देर में हो सकता है कि कुछी पलों में जो है उनका पार्थिव सरीर अभी फिलाल में जो है जो है जीरो पॉइंट पर यमने एक्सर से पर जो चड़ जाए कुछी दूरी पर अभी भी फिलाल में जो है मुलाइम सिंसी का पार्थिव सरीर वो उनके जो काफिला है वो आने वाला है जी ठीक है ठीक है रविंद्र आप लगातार अपडेट देते रहीएगा एक बार फिर से सनुच के पास चुलते हैं सनुच क्योंकि देखे परी चौक से रविंद प्रमुतिवारी का क्या कुछ कहना है कोंग्रेश में वो भी आपको सुदा देते हैं घरती राश्ची कॉंग्रेश के अधिश की चुनाओं की प्रक्रिया चल रही है जैसा गांधी परिवार जो कहता है करता है चलिए एक बार फिर से रविंद्र से अपडेट ले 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 पास अपडेट है रवींदु के अपडेट है तो समाजवादी पार्टी के जो नेता है वो भी यहां पर पहुंचे है पीछे जो है वो लोग रुके हुए है वो चाहते हैं कि उनका अंतिम जो एक दर्शन है वो कर रहे हैं लेकिन यहां पर जीरो पॉइंट पर पूलिस का कह है कि वो किसी भी तरीके से यहां पर उनका जो काफिला है जो पार्टी शरीर लेकर जो जा रहा है वो यहां नहीं रुके का लेकिन उनका अंतिम दर्शन कर ले तो उसको लेकर कुछ जो है समाजवादी पार्टी के जो नेता है वो आगे की तरफ है वो इंजार कर रहे है कि कि किसी भी समय है वो आ जाय हैंगे पुली पर कांफ जानकारी मिल यह पुली, उखन खुलास बिसहाँ कहा हैlier कि इनका पाथी स्वरीर है वो जो यहां से लेकर जाएए से से फ़ाई के लिए वो यहां पर नहीं लूड़ेगा कुछी देर में अभी फिलाल जो जानकारी मिल ले इसफिलिस के लोग है, वो कहे रहें थे कि जो अधिकारी है, वो कुछी देर में काफीला, जो 0.00 तर पहुँझने वाला है, गये कि देखे जीरो पॉइंट से लेकर जीरो पॉइंट तक ज्यादा दूरी नहीं है तकरीवन 25 से 26 क्लो मिटर की दूरी है वो बीस 22 मिनिट में जो दूरी तय हो जाती है वो जो दूरी है उन्होंने पूरी लगवक्त तय कर ली है और यमना एक्सपर से कि यहां पर हम खड़े है जीरो पॉइंट पर कुछी देर में जो पार्टिश भरी पहुंचेगा देखे सुगुवार्ट कुछ लग रही है कुछ साइरन भी बज़ रहा है लग रहा है कि जैसे कि पार्टिश देखे हमारे पीछे दिखा लेका एस्प्री तसुरे जो मुलाइम सिंजी का जीवी हैं और तमाम जो अधिकारी हैं जो मुलाइम परिवार के जो तमाम अधिकारी हैं वो लोग सभी यहां पर हैं देखिए तसुरे में जो ताफिला है तो पार्टिश रहे हैं वो यहां से सीधा सफ़ाई के लिए जीरो पॉइंट से चल चुका है अभी दर्विंदर arrived शेवार के जीकारी हैं वो सभी कर्या है ताफि़ सभी यहां से निकल गर रहताए करें हैं लेकिन कुछ लोग अभी जो है यह जानकारी दे रहे है कि साइध इनका इनका शरीर है वो कहीं रोका जाएगा अब लेकिन यह जानकारी किया कि मुलाइम पर है पर रुकेंगे के दर्शन लोग करेंगे लेकिन जो समाजवादी पार्टी के जो नेता है उनका भी काफिला काफिलम्बे जोर से इनके साथ चल रहा है देखिए कुछी समय में जो है यहां से अभी कुछी समय पहले जो है जिरो पॉइंट से पार्टी सरी शाफ़ाई के लिए निकला है और फिलाल जो है उनके साथ फोर्स और जो नेता है वो लोग के साथ रवाना हुए है जे ठीक है ठीक है तो यह रविंद्र ने तस्वीरे दिखाई और एक्स्क्लियूजव तस्वीरे आपने देखी कि किस तरीके से तेजी से जो काफिला है वो निकल चुका है जीरो बाद जेवर टोल प्लाजा पर पहुँचे गा, वहां से अपडेट देने के लिए सनुच शर्मा असवक्त हमारे साथ मौजूद है, आपने देखा कि कैसे तो परिवार के सदे से तो मौके पर मौजूद है ही, एम्बुलेंस के साथ साथ चल रहे हैं, लेकिन जो कारे करता है उनकी गारिया भी जो काफिला है उसके पीछे चल रही है, सनुच से अपडेट ले लेते हैं, सनुच जीरो पॉइंट से जो काफिला है वो निकल चुका है, और अगर डिस्टेंस माना जाए, जीवर टोल प्लाजा से जीरो पॉइंट तक का, तो कितना डिस्टेंस है, कितन 15-20 मिनट के भीतर पहुंच सकता है और यहाँ से अगर सैफ़ाई के हम दूरी की बात करें तो यहाँ से सैफ़ाई के दूरी करीब 240 किलो मीटर है यानि करीब 3 गंटे का जो वक्त है वो यहाँ से सैफ़ाई तक पहुंचने में लगेगा 15 मिनट यहाँ तक की बताई जा रहे है कि 15-20 मिनट में जो उनका काफिला है वो यहाँ पर पहुंच सकता है और धीरे धीरे यहाँ पर जो देखिए सरगर्मिया है वो बढ़ने शुरू हो गए है जो समाजवादी पार्टी के जो नेता है वो भी यहाँ पर पहुंचने शुरू हो गए है जो फोर्स का मॉमेंट है वो यहाँ पर लगातार जो बढ़ता है वो यहाँ पर बढ़ता हुआ जा रहा है और जो भी नेता है जो यहाँ से सीधे सैफ़ाई जाना चाहते है उन्होंने सीधे जेवर टोल के बाहर यहां जो गाडियां है वो अपनी पार्कर नी शुरू कर दी है और उसके बाद जैसे ही पार्तिव शरीर यहां से गुजरेगा यह तमाम जो गाडियां है वो यहां से उनके साथ सीधे होते हुए सैफ़ाई तक चली जाएंगे देखे नेता जी दर्थी पुत्र के लिए आप ये सोचे कि लोगों की आखों में आसू है चुकि कई लोग ऐसे थे कि जो फर्ष पर थे और फर्ष से अर्ष तक पहुँचाने का जो काम है वो नेता जी ने किया था और लोगों को उमीद रही थी कि कभी राजनीती के ऐसे शिखर में वो लोग पहुँच सकते हैं कुछ किसान थे, कुछ गरीद थे, कुछ मजदूर थे, उनको कोई उमीद नहीं थी लेकिन नेता जी ने उनका हाथ थामा और हाथ थामेने के बाद उनको सियास्यत में एक उचे मुकाम पर पहुचाया है तो ऐसे लोग भला कैसे वो कर सकते हैं और दूसरी सबसे बड़ी बात ये है कि देखे, नाम मुलायम सिंग मन से वाके ही वो मुलायम है लेकिन कहीं ना कहीं जो फैसले हैं वो कड़े फैसले लेने के लिए जाने जाते हैं चाहे कोई भी फैसला लिया, कभी नेता जी ने अपने कदम पीछे नहीं खीचे और नेता जी सबसे बड़ी बात यही कहा करते थे, कि हार के आगे भी मन्जिल है यानि उनका सीधा कहना था कि अगर हार हाथ लगी है तो घबराने की कोई जरूत रही है हार के आगे भी मन्जिल है और उस मन्जिल की तरफ अपनी आखे लगा लिये और उस मन्जिल तक पहुँचने का जो काम है वो कीजिए गरीबों की बात हो, मजदूरों की बात हो, किसानों की बात हो हमेशा नेता जी ने इन सब की बात करी है, सभी को जोड़ कर रखने की बात करी है एक वो दौर भी था कि जब आप देखे कि किसानों के मसीहा चौधरी चरण सिंग जी के साथ रहकर नेता जी ने राजनी थी के गूर सीखे और उसके बाद धीरे-धीरे आगे बढ़ते चले गए तो आप खुद सोचिए कि एक शक्स जो शिक्षक हो शिक्षक होने के साथ साथ फिर वो पैलवान बना पैलवान बनने के बाद विधायक बनने विधायक बनने के बाद मंतरी बनना मंतरी के बाद मुख्यमंतरी बनना और वो भी उत्तर प्रदेश जैसे सूबे का तीन बार मुख्यमंतरी बनना तो आप खुद सोचिए कि उनकी सोच कैसी थी सबको साथ लेकर चलना सबके साथ चलना किसी से नाराजगी है तो कही ना कहीं सब्सक्राइब करें देखें पूर्मंत्री है किरनपाल कश्यप जी आ गए हो उनसे बात करते हैं क्या जानकारी मिली है नेता जी के काफिले के लिए कि जो पार्थिव शरी ने कहा तक पहुंचा है मैं उमेश पांडे पहले तो बता दूँ आपने गलत मैं उमेश पांडे पुर्विधायक मदवन माउस हूं और आज ये जानकारी सुबह 8 बच के 16 मिनट पर मिली कि धर्ती पुत्र जो किसानों के नेता करीबों के नेता सोशित पीड़तों के नेता आज इस दुनिया को दे गए उन्हीं के शोक संबेदना में हम लोग आज यहां पर इकटे हैं रास्ते में उनकी डेड़ वाड़ी आ रही है वहीं श्रदा सुमन अर्पित करने के लिए हम सब लोग आए कितनी देर में बताया जा रहा है वाकी कहते हैं कि गरीबों की बात हो किसानों की बात हो मजदूरों की बात हो ऐसे तमाम नेता रहे हैं कि जिनको फर्ष से उठाकर अज तक पहुंचा है नेता जी ऐसा दुनिया में कोई नेता नहीं है जैसे मुलाम सिंधी है हमको देख लिए आम कारिकरता गाओं के रहने वाले सबसे जादे लंबे समय तक मुझफनेगर का शामली का दोनों जो लगा अध्यक्स रहा 20 साल और 2002 में टिकट दिया बिधायक बना थाना वहन से तीन में सरका में हरी किसन सिंग सुर्जीत एबी बर्धन अमर सिंग जी वीपी सिंग जी पूर परदान मंतरी मुलाइम सिंग जी सब लोग आये ते घर पे एक घंटा चाय पीकर रुपकत तब गए थे आप तो थे पूर सांसद हैं उनसे भी हम बात कर लेते हैं सार आपसे जानना चाहूंगे बता ही तमाम ये बाते बता रहे हैं कादिर साब कि इस तरह के थे नेता जी ऐसे मिल जाय करते थे वाके जैसे कहते हैं कि कभी जब लोगों से बात करते थे तो कभी ऐसा ही नहीं लगता था कि इ तो पांच लाग चाल लाग तो गरीब को ठाके औरो ने बहुत उपर पचाने का खाम किया उन जैसा नहीं मैं पाल्या मिंट में भी दहा तो मुझे ऐसे ऑलाद की तरह नों कंदे पाहत अखा और चड़ते थे तब सोरा दा सुआस्ता तो हमेसा उनकी बात नहीं बूली जाने मैं तो उनकी बात नहीं बूल सकता क्यों आज मैं एक अंपड़ आदमी कहलो या एक ध्याद का आदमी कहलो मुझे पुछाने वाले वी सक्स हैं मुझे कुल ग्यारा सो रुपे में रसीद कटवाई ती नहोंने तिरानमे में और पहला सिंबल मुझे को दिया था बहातर मिलाता मुझे में हार गया था यहां साहरी अकला की हाव लड़ेताय हैं और महार समय लागता है पो बें जीद के नहीं भी रहा पर वेपने दिल में बसे यह कि इनल्यों सुनिल 15 ABP गंगा, खबर आपकी, जबाँ आपकी